नमस्कार, मैं doctor Suryabhan Singh, Uttarakhand open university, assistant professor political science. आज हम भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, भारतीय प्रशासन, भारतीय संविधान की दृष्टि से एक बहुत ही महत्वपूर्ण इकाई भारतीय संविधान की प्रस्तावना का अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, दुनिया के सभी लोकतांत्रिक देशों में अपने संविधान में प्रस्तावना है और उस संविधान की प्रस्तावना में वो मूल्य, आदर्श, मान्यताएँ, राष्ट्र के लक्ष्य, राष्ट्र का गंतव्य, शासन के संगठन, उसकी प्रकृति, उसके उद्देश्य, नागरिकों के अधिकार, राज्य और शासन के बीच संबंधों की प्रकृति का स्पष्ट प्रावधान पाया जाता है। इसी प्रकार से इस तरह के प्रावधान भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भी किया गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना की महत्ता या किसी भी संविधान की प्रस्तावना की महत्ता की दृष्टि से डॉक्टर सुभाष कश्यप का एक कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो इस प्रकार है। संविधान राष्ट्र का मूलभूत अधिनियम है। वह राष्ट्र के विभिन्न अंगों का गठन कर उन्हें शरीर देता है, शक्ति देता है। उनके शरीर गठन के पीछे, अंगों की व्यवस्था के पीछे एक प्रेरणा होती है, एक आत्मा होती है, जिसको शब्द मिलता है प्रस्तावना में। इस प्रकार से भारतीय संविधान की प्रस्तावना भारतीय संविधान का महत्वपूर्ण भाग है। अब हम देखेंगे कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना क्या है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। अब हम संविधान की इस प्रस्तावना को देखने के बाद इसको अध्ययन की दृष्टि से चार वर्गों में बांट करके इसका अध्ययन करेंगे तो इसको समझने में सहायता होगी कि किस प्रकार से भारतीय संविधान की प्रस्तावना पूरे भारतीय संविधान के दर्शन, उसके गंतव्य को स्पष्ट रूप से व्यक्त करता है। विभाजन की दृष्टि से इसको चार वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। प्रथम सत्ता का स्रोत का निवास क्या है, अर्थात भारतीय संविधान में सत्ता का अंतिम सत्ता का स्रोत कहाँ पे निवास करती है। दूसरा, राज्य और सरकार का स्वरूप क्या है। तीसरा, शासन का लक्ष्य क्या है। चौथा, संविधान का अधिनियम, चूँकि इसी संविधान की प्रस्तावना में ही स्पष्ट रूप से किया गया है। इन चार आ, चार खंडों में हम भारतीय संविधान की प्रस्तावना का अध्ययन करेंगे। अब हम सबसे पहले भारतीय संविधान में प्रस्तावना में सत्ता के स्रोत की बात करते हैं। जब हम प्रस्तावना को देखते हैं तो हम पाते हैं कि उसमें वह प्रस्तावना शुरू होती है, हम भारत के लोग, और उसकी कुछ अंतिम पंक्तियाँ इस प्रकार से हैं, दृढ़ संकल्प होकर इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। अर्थात भारत का जनमानस इस संविधान को स्वीकार कर रहा है, इसको अधिनियमित कर रहा है। इसका तात्पर्य है कि सत्ता का अंतिम स्रोत जनता है। अर्थात इस संविधान के द्वारा लोकप्रिय लोकप्रिय प्रभुसत्ता अर्थात लोकतांत्रिक शासन प्रणाली की स्थापना की गई है। दूसरे नंबर पर हम राज्य और सरकार के स्वरूप का अध्ययन करेंगे। जैसा कि हमने प्रस्तावना के वाचन के समय देखा, उसमें उसमें स्पष्ट रूप से दिखाई देता है कि भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। यहाँ पर संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का तात्पर्य है भारत किसी के नियंत्रण में नहीं है। अब यह एक स्वतंत्र राष्ट्र है। यह अपने आंतरिक मामलों में और परराष्ट्र परराष्ट्र संबंधों के संचालन में अर्थात दूसरे दूसरे राष्ट्रों के साथ संबंधों के संचालन में पूरी तरह से स्वतंत्र है। इसी प्रकार से समाजवादी शब्द का भी प्रावधान किया गया है। यद्यप मूल संविधान में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द का प्रावधान नहीं था, लेकिन बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976 के द्वारा इसका प्रावधान किया गया। समाजवाद का तात्पर्य यहाँ इस संदर्भ में एक ऐसी उत्पादन प्रणाली का विकास जहाँ संसाधनों का उपयोग जनसामान्य के हित में हो और लोगों के बीच असमानताओं को न्यूनतम किया जा सके। पंथ निरपेक्ष का तात्पर्य है, जैसा कि हम जानते हैं, स्वतंत्रता के साथ ही भारत का एक दुखद विभाजन हुआ जिसमें पाकिस्तान एक धार्मिक धार्मिक राज्य के रूप में सामने आया। लेकिन भारत ने अपना कोई राज पंथ नहीं अपनाया। भारत का कोई अपना पंथ नहीं है, यह पंथ निरपेक्ष है, अर्थात सभी के प्रति समान बर्ताव की घोषणा करता है। इसी के साथ इसमें लोकतांत्रिक शासन प्रणाली की स्थापना का लक्ष्य घोषित किया गया है। लोकतंत्र का तात्पर्य है एक ऐसी शासन प्रणाली जो जनता के प्रति उत्तरदायी है। क्यों? क्योंकि जनता ही उसे एक नियतकालिक चुनाव के द्वारा एक नियत काल के लिए निर्वाचित करती है। इस प्रकार से जनता के हित के लिए जनता के द्वारा नियत काल तक जनता के प्रति उत्तरदायी सरकार ही लोकतांत्रिक सरकार है। इस प्रकार से भारत में एक लोकतांत्रिक शासन प्रणाली की स्थापना की गई है। इसी के साथ भारत को एक गणराज्य भी घोषित किया जा रहा है प्रस्तावना में, चूँकि ब्रिटेन का अनुसरण करते हुए भारत में संसदीय शासन प्रणाली की अपना संसदीय शासन प्रणाली की स्थापना की घोषणा की गई, लेकिन ब्रिटेन के समान यहाँ पर राज्य का प्रधान कोई वंशानुगत राजा या रानी नहीं है, वरन यहाँ पर भारत में राज्य के प्रधान एक निर्वाचित राष्ट्रपति हैं। इस प्रकार से यह एक गणराज्य है। अब हम देखते हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में न केवल शासन की प्रकृति, न केवल सत्ता के स्रोत, वरन शासन के लक्ष्यों के संदर्भ में भी स्पष्ट संकेत मिलता है। क्यों? क्योंकि इसमें सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई है, जिसमें सामाजिक न्याय का तात्पर्य है धर्म, जाति आदि के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव न होना तथा दुर्बल लोगों के शोषण का अंत किया जाना तथा उन्हें समान सम्मानजनक सामाजिक जीवन के अवसर प्रदान करना। इस हेतु भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार तथा नीति निर्देशक तत्व तथा अन्य संविधान के अन्य भागों में भी बहुत सारे विस्तार से प्रावधान किए गए हैं। आर्थिक न्याय की जहाँ तक बात है, उत्पादन के साधनों, इसका तात्पर्य है उत्पादन के साधनों का संगठन और इस प्रकार और प्रयोग इस प्रकार होगा कि उससे किसी का शोषण न हो सके। सभी को न्याय संगत बुनियादी न्यूनतम जीवन के स्तर को प्राप्त करने की सुविधा मिल सके। राजनीतिक न्याय की जब बात करते हैं, इसकी भी घोषणा भारतीय संविधान के, भारतीय संविधान में शासन के लक्ष्य के रूप में की गई है। राजनीतिक न्याय का तात्पर्य है, चूँकि गुलामी के समय ब्रिटिश नागरिकों के लिए अलग प्रावधान थे और भारत के लोगों के लिए अलग प्रावधान थे। भारत के लोगों के कोई राजनीतिक अधिकार नहीं थे, लेकिन आज़ादी के बाद देश में लोकतांत्रिक, संसदीय लोकतांत्रिक संघात्मक गणराज्य की स्थापना के साथ ही सभी नागरिकों को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए और उन्हें इस अधिकार को प्रदान करने के क्रम में समान रूप से बिना किसी भेदभाव को, भेदभाव के सार्वजनिक वयस्क मताधिकार की व्यवस्था भारतीय संविधान के द्वारा की गई। इसी के साथ विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता जिसका प्रावधान अनुच्छेद 19 एक का के तहत तथा अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक मौलिक अधिकार के अध्याय में किया गया है। तथा सभी नागरिकों को प्रतिष्ठा और अवसर की समानता की बात की गई है, जिसका प्रावधान अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 16 और अनुच्छेद 17 में स्पष्ट रूप से मिलता है। अनुच्छेद 14 जहाँ कानून के समक्ष समानता और कानून के समान संरक्षण की बात करता है, वहीं अनुच्छेद 15 धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग आदि के आधार पर भेदभाव का निषेध करता है। तो अनुच्छेद 16 लोक नियोजन नियोजन में अर्थात सरकारी सेवाओं में नियुक्ति के मामले में सभी को समान अवसर के प्रावधान की बात करता है। इसी के साथ अनुच्छेद 17 के द्वारा अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है और इसका किसी भी रूप में आचरण निषिद्ध घोषित किया गया है। इन अनुच्छेदों में प्रावधान, जो ये सभी भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकार हैं, जो इस बात की व्यवस्था सुनिश्चित करते हैं कि सभी अपने प्रतिष्ठा और समान अवसरों का उपभोग एक भारतीय नागरिक के रूप में कर सके। इसी के साथ व्यक्ति की गरिमा की बात भारतीय संविधान की प्रस्तावना में की गया, किया गया है। अर्थात शासन इस बात को सुनिश्चित करेगा कि व्यक्ति अपने गरिमामय जीवन को, सम्मानपूर्वक जीवन को प्राप्त कर सके। इसीलिए राज्य व्यक्ति की सुविधा के लिए आवश्यक संसाधनों के जुटाने में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करेगा। इसी के साथ राष्ट्र की एकता, चूँकि आज़ादी के साथ देश का विभाजन हुआ, इसलिए महत्वपूर्ण यह था कि राष्ट्र एक रहे, एकत्व के भाव के साथ रहे। हाँ, इसलिए सभी को बिना किसी भेदभाव के समान अधिकार प्रदान किए गए। अखंडता अखंडता जैसा कि हमने कहा पूर्व में कि आज़ादी के साथ देश का विभाजन हुआ और वह सांप्रदायिक विभाजन हुआ, इस विभाजन की स्थिति भविष्य में न आ सके, इसलिए शासन के एक प्रमुख लक्ष्य के रूप में भूभागीय एकता को सुनिश्चित करना भी रखा गया, जिससे कि इस प्रकार के संकट कभी न उत्पन्न हो सके। साथ ही देश के नागरिकों में, चूँकि भारत में सामाजिक, सांस्कृतिक या अन्य प्र, नाना प्रकार की विविधताएँ बहुत सी पाई जाती हैं, इन विविधताओं के होने के बावजूद भी आपस में भ्रातृत्व और बंधुता की भावना का संचार हो सके, उसका विस्तार हो सके, ताकि राष्ट्रीय एकीकरण की प्रक्रिया गतिमान रहे, राष्ट्रीय सुरक्षा को बल मिल सके, राष्ट्रीय एकत्व को बल मिल सके। इस दृष्टि से सभी भारतीय नागरिकों को समान रूप से और बराबर नागरिकता का प्रावधान किया गया है। चूँकि कई बार इस बात को लेकर के यह संशय उत्पन्न होता है या विवाद उत्पन्न हुआ कि क्या प्रस्तावना भारतीय संविधान का अंग है या नहीं, इस पर संविधान सभा के तत्कालीन अध्यक्ष का एक कथन बड़ा ही महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा था कि संविधान सभा ने इस प्रस्ताव को पारित कर दिया, इससे स्पष्ट है कि प्रस्तावना संविधान के अभिन्न अंग के रूप में है। लेकिन 1960 के बेरुबारी विवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट रूप से कहा कि संविधान प्रस्तावना का प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है। साथ ही सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य के मुकदमे में न्यायाधीश हिदायतुल्ला ने भी स्पष्ट रूप से कहा कि कुछ अर्थों में संविधान का अंग है प्रस्तावना तथा कुछ अर्थों में नहीं है। इसी के साथ उन्नीस सौ उनहत्तर में गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य के मुकदमे में न्यायमूर्ति न्यायाधीशों ने प्रस्तावना को संविधान के अंग के रूप में मानने से स्पष्ट इनकार कर दिया। परंतु इस संदर्भ में 1976 में केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के विवाद के निर्णय का निर्णय बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस निर्णय में संविधान के मूल संरचना के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। इसमें कहा गया कि संसद संविधान में संशोधन कर सकती है, किंतु वह संविधान के मूल ढांचे में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं कर सकती। मूल ढांचे से संबंधित बुनियादी सिद्धांतों का उल्लेख प्रस्तावना में है, इसलिए प्रस्तावना संविधान का अंग है। इस प्रकार सर्वोच्च न्यायालय के इस निर्णय से प्रस्तावना संविधान का अंग है, इस सिद्धांत को मान्यता मिली और आज यह सर्वस्वीकृत मत भी है। अंत में हम प्रस्तावना के महत्व की बात करेंगे। प्रस्तावना के महत्व, चूँकि प्रस्तावना के अध्ययन हम करते हैं, जब देखते हैं तो इसी प्रस्तावना में लोकप्रिय प्रभुसत्ता की स्थापना की बात की गई है। इसी प्रस्तावना में शासन के संगठन और उसके स्वरूप की बात की गई है, किस प्रकार का शासन देश के लिए अपनाया जा रहा है। एक आ, समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य की स्थापना की घोषणा इसी प्रस्तावना के तहत की जा रही है। इसी के साथ शासन के लक्ष्यों की घोषणा भी इसी प्रस्तावना के प्रस्तावना के माध्यम से की जा रही। यद्यप शासन के जो लक्ष्य प्रस्तावना में घोषित किए जा रहे हैं, उनका विस्तृत प्रावधान आगे के भारतीय संविधान के विभिन्न अध्यायों में दिखाई देता है। इस बात को, इस महत्ता को देखते हुए संविधान सभा के एक सदस्य के एम मुंशी ने कहा था कि प्रस्तावना संविधान की राजनीतिक कुंडली है। इस बात से स्पष्ट है कि प्रस्तावना में उन आदर्शों, उन लक्ष्यों, उन सिद्धांतों का समावेश किया गया है जो भविष्य में राज्य व्यवस्था की मार्गदर्शक सिद्धांत के रूप में पथ प्रदर्शन के कार्य कर सके। और बहुत सारे समयों पर ऐसा स्पष्ट रूप से दिखाई दिया है कि प्रस्तावना ने पथ प्रदर्शन भी किया है। जब जब शासन के किसी भी अंग में, अर्थात व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका को कहीं दुविधा की स्थिति उत्पन्न हुई है तो वहाँ पर भारतीय संविधान की प्रस्तावना से उन्हें मार्गदर्शन प्राप्त हुआ है। इसलिए स्पष्ट रूप से कहा जा सकता है कि अन्य संविधानों के समान भारतीय संविधान की प्रस्तावना भी महत्वपूर्ण है, जहाँ वह एक तरह लोकप्रिय प्रभुसत्ता के सिद्धांत की स्थापना की घोषणा करती है, वहीं वह शासन की प्रकृति और शासन के लक्ष्यों की घोषणा करते हुए संविधान के अधिनियमन की भी बात करती है। इसलिए अब अंत में यही कहना है कि इस इकाई के अध्ययन के बाद आप प्रस्तावना के मूलभूत तत्वों का अध्ययन कर चुके हैं।